LEARNINGTIME.
आज हम सीखेंगे शरीर के अंगों के नाम। ये है हमारा शरीर। शरीर को इंग्लिश में कहते हैं बॉडी। ये है चेहरा, इसे कहते हैं फेस। ये है हमारा सिर, इसे कहते हैं हेड। ये है माथा, इसे इंग्लिश में कहते हैं फॉरहेड। ये है आँख, इसे इंग्लिश में कहते हैं आई। ये है भौं, इसे इंग्लिश में कहते हैं आईब्रो। ये है बरौनी, इसे इंग्लिश में कहते हैं आईलैश। ये है पलक, इसे इंग्लिश में कहते हैं आईलिड। ये है बाल, इसे इंग्लिश में कहते हैं हेयर। बाल, हेयर। ये है कान, इसे इंग्लिश में कहते हैं ईयर। ईयर। ये है नाक, इसे इंग्लिश में कहते हैं नोज़। नाक, नोज़। ये है मुंह, इसे इंग्लिश में कहते हैं माउथ। ये है जीभ, इसे इंग्लिश में कहते हैं टंग। टंग। ये है दांत, इसे इंग्लिश में कहते हैं टीथ। ये है होंठ, इसे इंग्लिश में कहते हैं लिप्स। ये है गाल, इसे इंग्लिश में कहते हैं चिक। ये है ठुड्डी, इसे इंग्लिश में कहते हैं चिन। चिन। ये है मूछ, इसे इंग्लिश में कहते हैं मुस्टैच। ये है दाढ़ी, इसे इंग्लिश में कहते हैं बियर्ड। बियर्ड। ये है गर्दन, इसे इंग्लिश में कहते हैं नेक। ये है कंधा, इसे इंग्लिश में कहते हैं शोल्डर। ये है छाती, इसे इंग्लिश में कहते हैं चेस्ट। चेस्ट। ये है पीठ, इसे इंग्लिश में कहते हैं बैक। ये है पेट, इसे इंग्लिश में कहते हैं स्टोमैक। स्टोमैक। ये है हाथ, इसे इंग्लिश में कहते हैं हैंड। ये है कोहनी, इसे इंग्लिश में कहते हैं एल्बो। एल्बो। ये है भुजा, इसे इंग्लिश में कहते हैं आर्म्स।
ये है उंगलियाँ, इसे इंग्लिश में कहते हैं फिंगर्स। ये है कलाई, इसे इंग्लिश में कहते हैं रिस्ट। ये है अंगूठा, इसे इंग्लिश में कहते हैं थंब। ये है हथेली, इसे इंग्लिश में कहते हैं पाम। ये है मुट्ठी, इसे इंग्लिश में कहते हैं फिस्ट। ये है टांग, इसे इंग्लिश में कहते हैं लेग। ये है पैर, इसे इंग्लिश में कहते हैं फुट फुट। ये है घुटना, इसे इंग्लिश में कहते हैं नी। ये है एड़ी, इसे इंग्लिश में कहते हैं हील। ये है टखना, इसे इंग्लिश में कहते हैं एंकल एंकल। ये है पैर की उंगली, इसे इंग्लिश में कहते हैं टो। ये है स्तन, इसे इंग्लिश में कहते हैं ब्रेस्ट।